अस्सलाम वालेकुम listeners, welcome back to my channel. आज आप सुनेंगे नॉवेल Yaar yaaron se ho na juda episode number 4। और आज का एपिसोड स्पेशली डेडिकेटेड है लाइबा और अशर की मंगनी पर। एपिसोड बहुत खूबसूरत है और उसी के साथ साथ आज के एपिसोड में होने वाली है एक और फीमेल लीड की एंट्री। अब वो किसकी हीरोइन है वो तो आपको नॉवेल सुनकर पता चलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बगैर किसी देर के। वो बुक्स इशू करवा कर लाइब्रेरी से निकल रही थी। जब अंदर आते किसी से बुरी तरह टकराई थी। उसके चौदह तबक रोशन हो गए थे। वो तो मुकाबिल ने उसका हाथ पकड़कर गिरने से बचाया था, वरना किताबों के साथ साथ वो भी ज़मीन बोस हो जाती। आप ठीक हैं? तैमूर ने उसको देखते हुए पूछा था। जी मैं ठीक हूँ। अनोशे अपनी नीचे गिरी किताबें उठाने लगी थी, लेकिन तैमूर उससे पहले ही नीचे झुककर उसकी किताबें उठा चुका था। ये लीजिए। तैमूर ने किताबें उसके सामने की थी। थैंक यू, उसने कहकर अपनी किताबें पकड़ ली थी, लेकिन तैमूर ने किताबें नहीं छोड़ी। अनोशे ने एक अबरू उठाकर ना समझी से उसको देखा था। उसने फिर से अपनी किताबें खींची, लेकिन तैमूर ने फिर भी नहीं छोड़ी। मिस्टर, मेरी किताबें छोड़िए, इस दफ़ा अनोशे ने ज़रा सख्ती से कहा था, लेकिन तैमूर साहब सुन कहाँ रहे थे। वो तो अनोशे के चश्मे के पीछे छुपी काली आंखों में डूब चुके थे। तब अनोशे ने गुस्से से अपना हील वाला पैर ज़ोर से तैमूर के पैर पर मारा था, जिससे वो चीख पड़ा था और किताबों को छोड़कर उसने अपना पैर पकड़ लिया था। शायद कुछ ज़्यादा ही ज़ोर से मार दिया था अनोशे ने। नतीजतन सारी किताबें फिर से गिर गई थी। ओह सॉरी, मैं उठा देता हूँ। तैमूर दर्द भुलाए फिर उसकी किताबें उठाने लगा था, लेकिन उसने हाथ उठाकर रोक दिया था। कोई ज़रूरत नहीं, मैं उठा लूँगी। उसने तैमूर को घूरते हुए नीचे झुककर अपनी किताबें उठाई थी और फिर एक गुस्सीली नज़र उस पर डालकर चली गई थी। और तैमूर को न जाने क्या हुआ था, मकनातीस की तरह उसके पीछे पीछे चलने लगा। अनोशे ने दो तीन दफ़ा मुड़कर अपने पीछे आते तैमूर को देखा था, लेकिन उसने अपना वहम समझकर छोड़ दिया था कि क्या पता जहां मुझे जाना है इसे भी वहीं जाना हो। लेकिन अब वो सीढ़ियां चढ़कर कॉरिडोर में मुड़ी थी और तैमूर अब भी उसके पीछे पीछे था। उसने एकदम से पलटकर तैमूर को देखा था। तुम मेरा पीछा कर रहे हो? उसने नाक पर फिसलते चश्मे को दोबारा से आंखों पर जमा कर घूर कर तैमूर को देखा, जो उसके एकदम से रुक जाने पर बौखला गया था। न, नहीं, मैं आपका पीछा नहीं कर रहा, उसने खुद को कंपोज करते हुए कहा। तो फिर मेरे पीछे क्यों चल रहे हो तुम? वो ख़तरनाक तेवर लिए उसे घूर रही थी। मुझे नहीं पता, तैमूर ने सादगी से कहा था, जिस पर अनोशे की आंखें हैरत से फैली थीं। देखो, ड्रामे बंद कर दो अपने और अब मेरे पीछे मत आना, वो गुस्से से उसको वार्न करते हुए बोली थी। मैं आपके पीछे नहीं आया मिस, तैमूर ने अब भी सादगी से कहा था। अभी तो तुम्हें जिन भूत उठा कर लाए हैं ना मेरे पीछे। उसने तंज से तैमूर को देखा, जो उसकी आंखों में फिर से डूबने की तैयारी कर रहा था।
मेरे चश्मे को घूरना बंद करो, वो चीखी थी। आ, आप गलत समझ रही हैं, मैं आपके चश्मे को। शट अप, बंद करो तुम मेरे पीछे आना, नहीं तो मैं कंप्लेन कर दूंगी तुम्हारी। और आइंदा अपनी शक्ल मत दिखाना मुझे, वरना सर फाड़ दूंगी तुम्हारा। अनोशे गुस्से से उसको घूरती वहां से चली गई थी। ये क्या हो गया था मुझे? तैमूर ने अपना सर दोनों हाथों में थाम लिया था। यार आज कितना सुकून है ना यूनिवर्सिटी में, उन तीन चुड़ैलों के ना आने से, हैदर ने खुशी से कहा था। तूने मनाहिल को चुड़ैल बोला? हारिस ने उसको घूरते हुए कहा था। ओए लाइबा को चुड़ैल मत बोल, अशर ने उसके सर पर हाथ मारा था। कोई है, कोई है जो ज़रनूर के लिए आवाज़ उठाए? कोई नहीं है, चलो कोई बात नहीं। हाँ तो मैं कह रहा था कि कितना सुकून है ना यूनिवर्सिटी में, मेरी होने वाली दोनों भाभियों और चुड़ैल के ना आने से। हैदर उसी अंदाज में बोला था। वो तीनों हंस पड़े थे। काश ज़रनूर यहाँ पर होती और तेरी बात सुनकर तुझे इस दुनिया से रवाना कर देती, हारिस ने हंसते हुए कहा था। वैसे रियाज, तुझे इसके लिए आवाज़ उठानी चाहिए थी। अशर ने हंसते हुए रियाज को देखा था जो बर्गर खा रहा था। उसकी बात सुनकर उसने बर्गर छोड़कर दोनों हाथ उसके सामने जोड़ दिए थे। नहीं भाई, मुझे तो माफ़ी रख, अगर मैंने उसकी साइड ली ना तो वो उस हैदर से पहले मेरी जान ले लेती, और पता है कैसे बोलती? रियाज ने उन तीनों को देखा था जो हंसते हुए उसको ही देख रहे थे। चल चल करके दिखा, वो तीनों जोश से बोले थे। हैदर ने तो अपना मोबाइल ही निकाल लिया था उसकी वीडियो बनाने के लिए। रियाज कुर्सी पर थोड़ा आगे को होकर बैठा था। गर्दन को अकड़ा कर उसने अपनी आंखें पूरी खोली थी। अब वो हैदर को घूरते हुए चीख कर बोल रहा था, रियाज तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी साइड लेने की? किसने बोला था तुम्हें मेरी साइड लेने को? बोलो, जवाब दो। नहीं है जवाब। दो गोली मेरे सीने में और मैं जहन्नुम में। वो हंसते हंसते बेहाल हो गए थे। तभी तैमूर उनके पास आया था। क्या हुआ तुम लोगों को, ऐसे पागलों की तरह क्यों हंस रहे हो? तैमूर उनको नासमझी से देखता निढाल सा कुर्सी पर गिर गया था। अगर तू भी थोड़ी देर पहले यहाँ होता ना तो ऐसे ही हंस रहा होता, अशर ने अपनी हंसी रोकते पानी पीते हुए कहा था। काश मैं थोड़ी देर पहले यहीं पर होता, तैमूर ने अफसोस से कहते सर कुर्सी की पुश्त से टिकाकर आंखें मूंद ली थी। हैदर ने अबरू उठाकर उसको देखा। क्या हुआ शहजादे, किसी को दिल दे आया है क्या? हैदर ने मुस्कुराहट दबाते हुए हवा में तीर छोड़ा था और तीर ठीक निशाने पर लगा था। जभी तो तैमूर ने झट से आंखें खोली थी। तुझे कैसे पता? उसने हैरत से हैदर को देखा। अरे हम तो उड़ती चिड़िया के पर गिन लेते हैं, फिर तू क्या चीज़ है? चल शाबाश, जल्दी से शुरू हो जा। कौन है, कहाँ रहती है, क्या करती है, जल्दी बता। वो चारों उसको घेर कर बैठे थे। कमीनों पीछे हटो, मुझे सांस नहीं आ रहा।
वो सब जोश में कुछ ज़्यादा ही तैमूर के करीब होकर बैठ गए थे, जब भी वो चीखा था। अच्छा अच्छा पीछे हो जाओ। रियाज, हारिस और अशर तो पीछे हो गए थे, लेकिन हैदर नहीं। जल्दी बता क्या नाम है उसका? रियाज ने बेसब्री से पूछा था। मुझे नहीं पता, तैमूर ने सादगी से कहा था। अच्छा रहती कहाँ पर है? इस दफ़ा हैदर ने पूछा था। मैं नहीं जानता, उसने उसी अंदाज में कहा। ओ भाई, कौन बेनामो निशान है वो? नाम तो पूछ लेता कम अज़ कम। नाम पूछने का मौका ही नहीं मिला, उसने दुख से कहा था। ओए देवदास, सीधी तरह से बात बता सारी। कहाँ मिले तुम दोनों? क्या क्या बातें हुई? जल्दी बता। हैदर के कहने पर उसने सारी बात उनको बता दी, जो संजीदगी से उसको सुन रहे थे। यार मैं क्या करूं अब? तैमूर ने बेचारगी से उन सबको देखा। तू शर्म कर तैमूर, नाक ही कटवा दी तूने, रियाज ने अफसोस से कहते हुए उसके सर पर हाथ मारा था। अबे तुझे ज़रूरत ही क्या थी उसके पीछे जाने की? क्या इंप्रेशन पड़ा होगा उस पर तेरा? हारिस ने भी उसको घूरा था। यार कह तो रहा हूँ मैं जानबूझकर थोड़ी गया था उसके पीछे, पता नहीं क्या हो गया था, उसने बुरा मानकर कहा। चल अब पता क्या चाह रहा है तू? हैदर के पूछने पर वो जल्दी से बोला था। दोस्ती। दोस्ती तो तू भूल ही जा, जो हरकत की है ना तूने, उससे तो वो तुझे कोई थर्ड क्लास आशिक ही समझेगी, अशर कहते हुए खड़ा हो गया था। अब तू कहाँ पर जा रहा है? भाई मेरी मंगनी है आज और तुम लोगों ने मुझे यहाँ पर बिठाया हुआ है। चुप करके बैठ जा अशर, पहले मेरा मसला हल करना फिर जाना। और वैसे भी मंगनी रात को है, तू अभी से जाकर क्या करेगा? तैमूर ने उसका हाथ पकड़कर दोबारा बिठा लिया था। यार अशर, हारिस, तुम दोनों को तो काफ़ी प्रैक्टिस है इस मामले में, तुम ही मेरी मदद कर दो। तैमूर ने बेचारगी से कहते उन दोनों को देखा था, जो उसकी बात सुनकर हाथ पर हाथ मारकर हंस पड़े थे। रहने दे भाई, तुझसे नहीं होगा, बड़े दिल गुर्दे का काम है लड़की पटाना, हारिस ने हंसते हुए कहा था। यार तुम लोग मेरी बात को सीरियस ही नहीं ले रहे, तैमूर ने बड़ा सा मुंह फुला लिया। अच्छा चल बता क्या करें हम? बस तुम लोग अच्छा इंप्रेशन डालो उस पर मेरा। भाई ये काम तो तू ही कर सकता है, हम कैसे करेंगे? रियाज ने हैरत से कहा था। मुझे नहीं पता कैसे, लेकिन ये काम तुम लोगों को ही करना है। जब ही तैमूर की नज़र कैंटीन में आती अनोशे पर पड़ी थी, उसके साथ कोई और लड़की भी थी। ओ ओ वो रही वो लड़की, देखो वो रही। तैमूर तभी आवाज़ में चीखा था। किधर है किधर है? वो चारों चौंक कर इधर उधर देखने लगे। अरे वो दोनों जो अभी अभी आई हैं, तैमूर ने कहते हुए मुश्किल से हैदर को पकड़कर दोबारा कुर्सी पर बिठाया था, जो खड़े होकर पूरी कैंटीन में गर्दन घुमा घुमा कर देख रहा था।
इन दोनों में से कौन सी है? रियाज ने उन दोनों को देखते हुए पूछा था, जो काउंटर के पास खड़ी थी। काले कपड़ों वाली। बैठ जब अंदर। उसने फिर हैदर को बिठाया। मुझे भी दिखा दो। अबे साले, उन दोनों ने ही काले कपड़े पहने हुए हैं। कुछ और बता। रियाज ने उसको घूरते हुए कहा था। उसने चश्मा पहना है। वो दोनों कोल्ड ड्रिंक्स और बर्गर लिए पलटी थी, जब ही अनोशे के साथ वाली लड़की की नज़र उन पर पड़ी थी। हारिस और अशर तो उनको एक नज़र देखकर अपनी मुस्कुराहट दबाते मोबाइल पर झुक गए थे। रियाज तो तकरीबन अपनी पूरी आंखें खोले, उनको देख कम और घूर ज़्यादा रहा था और हैदर उनको देखने की नाकाम कोशिश कर रहा था, क्योंकि बीच में अशर का सर आ रहा था। अशर के बच्चे अपना सर नीचे कर। हैदर ने उसको घूरा था, जिसने मुस्कुराते हुए अपना सर नीचे किया था। तैमूर ने तो उनको देखकर ही अपना मुंह दूसरी तरफ कर लिया था कि कहीं अनुषे की नज़र ही ना पड़ जाए उस पर। वो दोनों तो कैंटीन से चली गई थी। पीछे हैदर और रियाज हंसी से बेहाल होते एक दूसरे पर गिर रहे थे। अबे साले, तुझे इस पूरी दुनिया में सिर्फ ये चश्मिश ही मिली थी। रियाज ने हंसते हुए उसके कंधे पर हाथ मारा था। हमें तो तेरा चश्मा ले डूबा सनम। हैदर की बात पर अशर और हारिस भी कहकहा लगाकर हंस पड़े थे। मुझे तो लगता है कि उसकी चार आंखों ने तुझे पागल कर दिया है। वो चारों बेतहाशा हंस रहे थे। जब ही अशर की नज़र तैमूर पर पड़ी, जो खशमगी निगाहों से उन सबको घूर रहा था। ओए चुप कर जाओ तुम लोग, अशर ने मुस्कुराहट दबाते उन सबको मसनूई घूरते हुए कहा था। उन लोगों ने होठों पर उंगली रख ली थी और अभी तैमूर कुछ कहने ही लगा था कि वो सब फिर से हंस पड़े। सीरियसली तैमूर, चश्मिश। जा रहा हूं मैं यहाँ से, कमीनों, हंस लो तुम लोग। तैमूर उनको घूरते हुए खड़ा हो गया था जब ही हारिस ने उसको फिर से बिठा दिया। बैठ जा यार तैमूर, मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा कि इसमें हंसने वाली बात क्या है, उसने तपे हुए अंदाज में कहा। ठीक है तैमूर, उसको पटाना है है ना? तो फिक्र मत कर, हम सब मिलकर पटा लेंगे उसको, रियाज ने एक हाथ सीने पर रखते तसल्ली देते हुए कहा था। ओए, तैमूर ने उसको घूरा था। भाई तेरे लिए तेरे लिए पटाएंगे ना, रियाज ने गड़बड़ा कर कहा था। यार तुम लोग कुछ कर क्यों नहीं रहे? इतनी देर से यहाँ बैठकर बातें ही किए जा रहे हो, तैमूर ने नाराजगी से कहा था। तू क्यों हथेली पर सरसों जमाना चाहता है? सब्र कर ले थोड़ा। अगर वो कहीं इंगेज्ड हुई तो? जब भी बोलना फजूल ही बोलना, तैमूर ने हैदर को घूरा था। तुम लोग कुछ कर क्यों नहीं रहे? उसने बेबसी और गुस्से से कहा था। तो भाई तू चाह क्या रहा है? हम क्या किराए के गुंडे बनकर उसको छेड़ने जाएं और तू आकर हमको मार कर उसको बचाए? रियाज ने उसको घूरा था। पहले तो मुझे ये बताओ, अगर इस मिशन में मैं शहीद हो गया तो लाइबा को कौन जवाब देगा? ये चार आंखों वाले बहुत तेज होते हैं, बंदा देखकर ही पहचान लेते हैं। अशर ने जैसे उनको खासी अहम मालूमात से आगाह किया था। मेरी बात मान तैमूर, तू इन चक्करों में मत पड़, वरना सुबह शाम इन दोनों की तरह उसके पीछे लट्टू की तरह घूमता रहेगा। मुझे और हैदर को देख कितने मज़े में हैं, ना लड़की ना टेंशन, रियाज ने उसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा था।
ओए, पहले मेरी सेटिंग करवा दो उस चश्मिश के दोस्त से, हैदर ने दांत निकालते हुए कहा था। इंसान बन जा हैदर, अब चश्मिश नहीं बोलना, तैमूर ने उसको घूरते हुए वार्न किया था। मेरा मतलब था कि अगर दोस्त को पहले पटा लेंगे तो भाभी को पटाना आसान हो जाएगा ना, हैदर ने वजाहत दी थी और तैमूर के जहन में झमाका हुआ था। वो जल्दी से अशर की जाने पलटा था। अशर, तेरी मंगनी है ना रात को? वो जोश से बोला था। हाँ मुझे पता है, उसने इत्मीनान से कहा। अशर तू समझा नहीं, तेरी मंगनी है। तैमूर खुशी से तमतमाते चेहरे के साथ अपनी बात पर जोर देकर बोला। ओ भाई मुझे पता है मेरी मंगनी है रात को, तू आगे तो बोल। तू उस लड़की के पास जा और उसको इनवाइट कर रात को आने के लिए, तैमूर जोश से बोला था। और वो चारों उसको ऐसे देख रहे थे जैसे उनको ब्लू व्हेल खेलने के लिए बोल रहा हो। तू चाह रहा है कि मैं उस लड़की के पास जाकर उसको इनवाइट करूं, अशर ने सीधे होते हुए संजीदगी से कहा था। उसने जोर से सर इस बात में हिलाया था। मैं उससे कहूँ, मिस मैं आपका नाम नहीं जानता, मैं ये भी नहीं जानता कि आप कौन हैं, कहाँ रहती हैं, लेकिन मेरी रात को मंगनी है और मैं चाहता हूँ कि आप आएँ। यही चाह रहा है ना तू? अशर तैमूर को संजीदगी से देखते हुए पूछ रहा था। हाँ हाँ मैं यही चाह रहा हूँ, यही, वो अब भी जोश से बोला था। एक लगाऊंगा मैं तेरे, होश ठिकाने आ जाएंगे, न जान न पहचान, दावत देने पहुंच जाऊं उसको। साले तुझे तो सिर्फ धमकी दी है, मेरा तो वो सच में सर फाड़ देगी, अशर ने उसको घूरते हुए कहा, जिसका सारा जोश झाग की तरह बैठ गया था। तो मैं और क्या करूं? तैमूर ने अपना सर दोनों हाथों में थाम लिया। जब ही हारिस के फ़ोन की मैसेज टोन बजी, उसने टेबल पर पड़े फ़ोन को उठाकर देखा, अहमद का मैसेज था। वो मैसेज पढ़कर खड़ा हो गया था। चल तैमूर तू मेरे साथ चल, अहमद आ गया है, बाहर पार्किंग में वेट कर रहा है, हम दोनों मॉल जा रहे हैं, तू भी हमारे साथ चल, वो तेरे मसले का हल निकाल लेगा। चल शाबाश, जल्दी खड़ा हो। हारिस ने उसका हाथ पकड़कर खड़ा किया था। हैदर, रियाज, जब तक तुम दोनों इस गधे को लेकर सैलून जाओ, थोड़ी सफाई करवाओ इसकी, कितना गंदा हो रहा है, ऐसे जाएगा मंगनी करने। हारिस ने अशर को घूरा था। क्या हो गया है यार, अभी सुबह ही तो नहा कर आया हूँ, अशर ने हैरत से कहा था। मैं तो कहता हूँ कि इसको बाथ टब में बहुत सारा तेजाब डालकर डुबा देते हैं, शाम तक ऐसा साफ होकर निकलेगा कि बस, हैदर ने संजीदगी से कहा था। मेरी बात मान, तू सैलून को छोड़, इसको लेकर लॉन्ड्री चलते हैं, वहाँ इसको वॉशिंग मशीन में डालकर दो तीन चक्कर लगवा देंगे, खुद ही साफ हो जाएगा। हैदर और रियाज संजीदगी से अशर को पुरसोच नज़रों से देखते हुए बोल रहे थे। तू क्या बोलता है हारिस, क्या करें इसके साथ? अब वो दोनों हारिस को देख रहे थे। मुझे तो ये दोनों तरीके ही ठीक लग रहे हैं। पहले इसको तेजाब वाले टब में डुबो देना, फिर मशीन में घुमा देना। अगर फिर भी फ़र्क ना पड़े तो पहले किसी कारपेंटर से इसकी घिसाई करवा लेना, फिर इसको टब में डुबाना।
हारिस भी गहरी संजीदगी से उसको देखते हुए बोल रहा था। चल रियाज, पकड़ इसको, पहले घिसाई ही करवा लेते हैं इसकी, हैदर ने संजीदगी से कहा था। प- पागल हो गए हो क्या तुम लोग? अशर हैरत से चीख पड़ा था और दूसरे ही लम्हे वो तीनों अशर की हवाइयाँ उड़ती शक्ल देखकर कह कहा लगाकर हंस पड़े थे। ओए मजाक कर रहे थे हम, तेरी शक्ल देख, कमीनों मेरी जान ही निकाल दी तुमने। वो भी हंस पड़ा था। वैसे भी खिलती रंगत और खड़े नकूश वाले अशर को ज़रूरत ही ना थी तैयारी की, वो ऐसे ही बहुत हैंडसम लगता था। अच्छा अब मजाक ख़त्म करो और निकलो यहाँ से, तीन तो तुम लोगों ने यही बजा दिए। हारिस उन लोगों से कहता तैमूर के साथ पार्किंग की जानिब चला गया था तो वो तीनों भी खड़े हो गए थे। बेचारा तैमूर कैसा मजनू हो गया है ना इस चश्मिश लैला के पीछे। हैदर के कहने पर वो दोनों फिर हंस पड़े थे। बेटा जब तुझे मोहब्बत होगी ना तब पता चलेगा, अशर ने हंसते हुए कहा था। अल्लाह ना करे कि कभी मोहब्बत हो। वो तीनों बातें करते हुए बाहर आ गए थे। लो भाई बन्नो रानी, आ गया तुम्हारा ड्रेस। मनाहिल लाइबा के हाथों पर मेहंदी लगा रही थी जब ही जरनूर मुस्कुराते हुए एक बड़ा सा डब्बा उठाए चली आई। उसके पीछे मुलाजमा भी थी जिसने बाकी सामान उठा रखा था। जरनूर और मनाहिल सुबह से ही लाइबा के घर पर आई हुई थी। लाइबा इकलौती थी जब उन दोनों ने सारा काम संभाला हुआ था। दिखाओ जरी कैसा है ड्रेस? मनाहिल ने इश्तियाक से पूछा। जरनूर ने डब्बा बेड पर रखकर उसमें से ड्रेस निकालकर उनके सामने किया था। महरून कलर की नीचे तक आती मैक्सी थी जिसका फ्रंट पूरा भरा हुआ था। उसके गले और दामन पर नगीने लगे हुए थे। आस्तीन पर भी छोटे नगीनों का काम हुआ था। दुपट्टे के चौड़े से बॉर्डर पर भी ये नगीने लगे हुए थे। पूरी मैक्सी इस तरह से जगमगा रही थी जैसे इसमें हीरे जड़े हों। उन तीनों ने ही सताइश से देखा था। क्या बात है भैया अशर की पसंद की, जरनूर ने कहते हुए एहतियात से ड्रेस को अलमारी में लटका दिया था। वैसे मुझे नहीं लगता था कि इसकी पसंद इतनी अच्छी हो सकती है, मनाहिल ने हंसते हुए कहा था और फिर से उसके हाथ पर मेहंदी लगाने लगी। क्या ये सभी अशर की पसंद का है? जरनूर ने लाइबा से कहते हुए बेड पर पड़े सामान की तरफ इशारा किया था जिसमें ड्रेस के साथ मैचिंग ज्वेलरी, सैंडल्स, चूड़ियाँ वगैरह थी। नहीं, ये सब तो भाभी और आंटी की पसंद है। जो भी हो, सारी चीज़ें ही ज़बरदस्त हैं, जरनूर ने सताइश से कहा था। चलो बबल, हो गई तुम्हारी मेहंदी पूरी, अब यहाँ आराम से बैठो, हिलना मत, मनाहिल ने उसकी मेहंदी को फाइनल टच देते हुए कहा था, जो मेहंदी पूरे होते देखकर उठने लगी थी। यार मैं दो घंटों से यहाँ पर बैठी हूँ, ज़रा बाहर का काम देखा हूँ। लाइबा दोबारा उठने लगी थी, लेकिन मनाहिल ने उसे दोबारा पकड़कर बिठा दिया। कोई ज़रूरत नहीं है काम देखने की, हम दोनों हैं ना, तुम बस आराम से बैठो। जब भी लाइबा की अम्मी मुलाजमा के साथ कमरे में आई थी जिसके हाथ में ट्रे थी। कब से काम में लगी हो तुम दोनों, चलो अब कुछ खा लो, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। फिर मुलाजमा को इशारा किया जिसने ट्रे टेबल पर रख दी।
सच में आंटी, चाय की मुझे बहुत तलब हो रही थी। जरनूर ने हंसते हुए ट्रे में से चाय का कप उठाया था। मुझे पता चल गया था, जब ही तो ले आई। वो भी मुस्कुराकर कहते लाइबा की मेहंदी देखने लगी थी। I am impressed, very impressed. तुमने मुझे बेहद मुतासर किया है। तुम जैसा इंसान तो मैंने आज तक नहीं देखा। सच में कमाल के इंसान हो तुम। तैमूर ने पीछे से आकर एक ज़ोरदार थप्पड़ हैदर के सर पर मारा था, जो आधे घंटे से ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा खुद की तारीफें किए जा रहा था। तो जैसा खुद पसंद इंसान मैंने आज तक नहीं देखा। शर्म कर, लड़कियों को भी पीछे छोड़ दिया तूने। रियाज ने भी तासुफ से कहा था। यार मेरी घड़ी तो ढूंढ कर दे दो, मिल नहीं रही मुझे, अशर ने परेशानी से कहा था। वो सब इस वक्त अशर के घर पर उसके रूम में तैयार हो रहे थे और नफासत पसंद अशर को अपने कमरे का हाल देख देख कर गश आ रहे थे। एक चीज़ भी ठिकाने पर ना थी। पूरा कमरा जंग के बाद का मंजर पेश कर रहा था। मंगनी होने की खुशी ने तुझे अंधा कर दिया अशर, हारिस ने उसको घूरते हुए ड्रेसिंग पर पड़ी घड़ी उठाकर उसके हाथ में दी थी। यार मैंने तो पांच दफ़ा देखा था, मुझे क्यों नजर ना आई? अशर ने नासमझी से कहा था। सही कह रहा है हारिस, सिर्फ मंगनी की खुशी में तो अंधा हो गया है, शादी में तो पागल ही हो जाएगा, रियाज ने खुद पर परफ्यूम का स्प्रे करते हुए कहा था। ऐसी भी बात नहीं अब, वो झीप गया था। हद है लड़कों, तुम्हारी तैयारी ख़त्म ही नहीं हुई अब तक। जब ही अहमद नेवी ब्लू कलर की शलवार कमीज़ पर ब्लैक कलर की चादर गले में डाले दाखिल हुआ था। उसको अंदर आते देखकर अशर उसके सामने जा खड़ा हुआ। अहमद तू बता, ठीक तो लग रहा हूँ ना मैं? अशर वाइट शलवार कमीज़ पर मैरून कलर की वास्केट पहने बहुत प्यारा लग रहा था, लेकिन वो अपनी तैयारी से मुतमईन नहीं था। सच में अशर तो शहजादा लग रहा है, अहमद ने एक नज़र उसका तनकीदी जायज़ा लेते हुए मुस्कुरा कर कहा था। चल तू कहता है तो मान लेता हूँ, वो भी हंस दिया था। जल्दी करो तुम लोग, अंकल गुस्सा कर रहे हैं, अहमद ने उन लोगों को देखते हुए कहा था जिनकी तैयारी ही ख़त्म होने में नहीं आ रही थी। उन सब ने शलवार कमीज़ पहनी हुई थी। रियाज ने ब्राउन कलर की, तैमूर ने फिरोजी, हारिस ने ब्लैक। उन तीनों ने अहमद की तरह ही ब्लैक कलर की चादर गले में डाली हुई थी, जिसका एक सिरा आगे लटक रहा था और एक पीछे। ये अशर का ही आइडिया था। हैदर की लाख मिन्नत करने के बावजूद भी वो चादर के लिए नहीं माना था, इसलिए उसने अशर की तरह ही वाइट शलवार कमीज़ पर नीले रंग की वास्केट पहनी हुई थी। जरनूर और मनाहिल इस वक्त इस्तकबालिया पर खड़ी मेहमानों को रिसीव कर रही थी। सारी अरेंजमेंट्स लॉन में की गई थी। एक तरफ स्टेज बनाया गया था और मेहमानों के लिए कुर्सियाँ और टेबल्स लगाए गए थे। हर टेबल पर मुख्तलिफ रंगों के ताज़ा फूलों का बुके रखा था। एक तरफ साउंड सिस्टम का भी इंतज़ाम किया गया था, जिसमें धीमे सुरों में बजते गाने माहौल पर एक सहर सा तारी कर रहे थे।
सारे लॉन को बरक़ी कुमकुमों से सजाया गया था। काफ़ी उम्दा सजावट की गई थी। जरनूर और मनाहिल ने टखनों तक आते घेरदार फ्रॉक पहन रखे थे। जरनूर का कलर गुलाबी था और मनाहिल का हरा। लाइट से मेकअप में हल्की फुल्की ज्वेलरी पहने वो दोनों ही बेहद प्यारी लग रही थी। जब भी दो लैंड क्रूजर्स और एक हैवी बाइक आगे पीछे आकर रुकी थी। एक गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर अहमद था, उसके साथ अशर और पीछे की सीट पर अशर की भाभी, अम्मी और बहन थी। दूसरी गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर हारिस था, उसके साथ अशर के वालिद थे और पीछे अशर का भाई रोहेल और हैदर बैठे थे और हैवी बाइक पर तैमूर और रियाज हेलमेट पहने सवार थे। सारे रास्ते तैमूर बाइक को उड़ाते हुए लाया था। जरनूर, मनाहिल और लाइबा की कज़न्स ने फूलों की पत्तियाँ निछावर करके अशर की फैमिली का इस्तकबाल किया था। उनके अंदर जाने के बाद जब वो सब भी जाने लगे तो मनाहिल और जरनूर जल्दी से उनके सामने आकर खड़ी हुई थी। कहाँ चले दूल्हे मियाँ? पहले नेक तो निकालो। जरनूर ने कहते हुए अशर के सामने हथेली फैलाई थी। तुम दोनों यहाँ भी पहुँच गई? कहा था ना सिर्फ़ जुमेरात को आया करो। हैदर ने उनको तेज नज़रों से देखते हुए कहा, तुम चुप करो, तुमसे बात नहीं कर रहे हम। जोकर, मनाहिल ने उसको घूरते हुए कहा, मुझे जोकर कहा? हैदर ने मसनूई हैरत से पूछा, देख तैमूर, तेरे भाई को जोकर बोल रही हैं ये दोनों। दूसरे ही लम्हे उसने तैमूर का बाजू झंझोड़ते हुए कहा था, एक जोकर दूसरे को जोकर बोल रहा है। तैमूर ने कहकहा लगाते हुए कहा था, यार मंगनी पर कौन सा नेक होता है? जब बारात लेकर आएँगे तब मांगना, अभी तो जाने दो। जी नहीं, जब तक नेक नहीं दोगे हम नहीं जाने देंगे। हारिस के कहने पर मनाहिल जल्दी से बोली थी, कोई मसला नहीं, कुर्सियाँ लगवा दो हमारे लिए, हम यहीं पर बैठ जाएँगे। रियाज ने बेनियाजी से कहा था, उसके लिए आधा नेक देना पड़ेगा। सरनूर ने भी उसी के अंदाज में कहा था, अच्छा बताओ कितने पैसे चाहिए? अशर ने कहते हुए अपनी जेब में हाथ डाला था जब ही हैदर चीखा था, ओए बाहर निकाल हाथ, तू क्या इनकी धमकियों में आ रहा है? कोई ज़रूरत नहीं है इनको पैसे देने की। तुम फिर बीच में बोले हो। जरनूर ने हैदर को घूरा था। देखो अशर, जब तक तुम दस हज़ार हमारे हाथ पर नहीं रखोगे हम तुम्हें यहीं खड़ा रखेंगे, मनाहिल ने हतमी अंदाज में कहा था। अशर के साथ उन सब की आंखें भी हैरत से खुली थी। तुम दोनों को पता भी है कि दस हज़ार में कितने ज़ीरो आते हैं? सिर्फ एक अंगूठी पहनाने के लिए इतने पैसे? चल अशर घर चल, कल यूनिवर्सिटी में पहना देना अंगूठी, हम वहीं तेरे लिए तालियां बजा देंगे, तेरे पैसे तो बच जाएंगे ना। हारिस ने उन दोनों को घूरते हुए कहा था। अशर तुम पैसे दे रहे हो या नहीं? जरनूर ने उन सबको नज़रअंदाज करते हुए अशर को देखते हुए कहा था।
ए लड़की, ये क्या तुम्हें एटीएम मशीन नज़र आ रहा है कि जितने पैसे तुम बोलोगे ये निकाल कर तुम्हारे हाथ पर रख देगा? हैदर फिर बीच में बोला था। मैं इतने पैसे नहीं दे सकता, कुछ तो कम करो। अशर ने उन दोनों को देखते हुए कहा था, जो एक रुपया भी कम करने को तैयार नहीं थी। ठीक है, तुम सात हज़ार दे दो, मनाहिल ने बेनियाजी से कहा था। यार मैं इतने पैसे जेब में लेकर नहीं घूमता, अगर ऐसा कुछ सीन था तो तुम दोनों मुझे पहले बता देती, मैं लेकर आ जाता, अशर ने बेचारगी से कहा था। जब ही अहमद बीच में आया था। क्यों फजूल बहस में टाइम ज़ाया कर रहे हो तुम लोग, अभी रस्म भी करनी है, सब वेट कर रहे हैं। जरनूर, मनाहिल, पाँच हज़ार ले लो, काफ़ी है। मंजूर है? नहीं मंजूर, सात हज़ार चाहिए, जरनूर ने लठ मार अंदाज में कहा था। रेस्टोरेंट वाली बात वो भूली नहीं थी, हालांकि इतनी बड़ी बात नहीं थी वो जिसको वो दिल से लगाकर बैठती, लेकिन जिससे मोहब्बत हो उसकी तो छोटी से छोटी बात भी इतनी बड़ी लगती है। और फिर वो तो इश्क करती थी। अशर कितने हैं तेरे पास? अहमद अशर की जानिब पलट कर बोला था। मेरे पास तो सिर्फ तीन हज़ार हैं। ठीक है निकाल। अशर ने तीन हज़ार निकाल कर उसके हाथ पर रख दिए थे। बाकी के चार हज़ार अहमद ने अपनी जेब से निकाल कर जरनूर के सामने किए थे। ये लो, अब तो हो गया ना तुम्हारा टैक्स पूरा। जरनूर ने एक नज़र अहमद के हाथ में पकड़े पैसों को देखा, फिर उसको। तुम्हारे पैसे नहीं चाहिए, वो कहकर उनका रास्ता छोड़कर साइड पर खड़ी हो गई थी। बहुत शुक्रिया, अब तुम लोग अंदर आ सकते हो। मनाहिल ने जल्दी से अहमद के हाथ से पैसे पकड़े थे। ऐसे नहीं आएंगे हम, पहले फूल फेंको फूल, हारिस ने उनको देखते हुए कहा था। फूल खत्म हो गए हैं बंदर, ऐसे ही आ जाओ, मनाहिल ने बेनियाजी से कहा था। देख हारिस, तुझे बंदर बोल रही है। हैदर और रियाज हाथ पर हाथ मारकर कहकहा लगाकर हंस पड़े थे। मनाहिल की बच्ची, तुम्हें तो मैं बाद में देखूंगा, हारिस उसे आंखों ही आंखों में धमकाते हुए बोला था, जो उसको मुंह चढ़ाकर जरनूर के साथ अंदर चली गई थी। हारिस, तेरी तो कोई इज्जत ही नहीं है, वो तीनों हंसे जा रहे थे। अहमद, ये तुम लोग मुझे इतनी आहिस्ता आहिस्ता क्यों लेकर जा रहे हो? क्या हम थोड़ा सा जल्दी नहीं चल सकते? अशर ने अपने साथ चलते अहमद के पास झुककर बज़ाहिर मुस्कुरा कर लेकिन दांत पीसते हुए कहा था, क्योंकि उनके सामने मूवी मैन और फोटोग्राफर थे। सब्र कर बच्चे, इतनी भी क्या जल्दी है मौत के मुंह में जाने की, अहमद ने मुस्कुराते हुए कहा था। माशाअल्लाह बबल, क्या लग रही हो तुम, जरनूर ने लाइबा के गाल चूमते हुए कहा था, जो मेहरून मैक्सी में मुनासिब से मेकअप और मैचिंग ज्वेलरी के साथ कोई परी ही लग रही थी। वो दोनों उसे लेने आई थी। मनाहिल उसके दोनों हाथों में गुलाब और मोतिये के गजरे पहना रही थी। अशर साहब से वेट नहीं हो रहा, बेचैन हो रहे हैं तुम्हें देखने के लिए, जरनूर की शरारत से कहने पर उसके गाल सुर्ख हो गए थे।
मैं ठीक तो लग रही हूँ ना? लाइबा ने आईने में खुद का अक्स देखते हुए कहा। अरे मेरी शहजादी बहुत प्यारी लग रही हो तुम। वो दोनों उसे थाम कर लॉन में ले आई थी। स्टेज तक जाता रेड कालीन फूलों से भरा हुआ था। वो फूलों की रविश पर चलती स्टेज तक जा रही थी, जहाँ हैदर, तैमूर और रियाज की सेल्फियाँ ही खत्म नहीं हो रही थी। कमीनों दफ़ा हो जाओ। अशर दबी आवाज़ में उनको इतनी बार कह चुका था, लेकिन वो लोग नीचे उतरने का नाम ही नहीं ले रहे थे। ओए, तू कहाँ जा रहा है? हारिस ने अशर को उठते देख कर कहा था। लेने जा रहा हूँ ना लाइबा को। उसने सामने आती उन तीनों को देखकर कहा था, जिनमें से एक परी लग रही थी तो दोनों शहजादियाँ। चुप करके बैठा रहे, अभी वो लोग आधे रास्ते में भी नहीं पहुँची। हारिस ने उसका बाजू पकड़कर दोबारा बिठाया था। अशर के बराबर में बैठे अहमद की नज़र नीचे एक टेबल के गिर्द चेयर पर बैठी एक लड़की पर पड़ी थी, जो दोनों हाथ सीने पर बांधे मुस्कुराकर उसे ही देख रही थी। अहमद की आँखों में शनासाई की रमक उभरी थी। अब तो कहाँ चला? हारिस ने अहमद को उठते देखकर पूछा था। आता हूँ, वो मुस्कुराकर कहता स्टेज से उतर कर उस लड़की की जाने बढ़ गया था। उनके स्टेज तक आते ही अशर अपनी जगह से उठकर आया था और लाइबा का हाथ पकड़कर उसे ऊपर आने में मदद दी थी। वहाँ मौजूद सभी ने सताइश से उनको देखा था, जो एक साथ बैठे बहुत प्यारे लग रहे थे। अशर के बराबर में बैठी उसकी अम्मी ने केस में से रिंग निकाल कर अशर को पकड़ाई थी, जिसने लाइबा का नाजुक सा हाथ पकड़कर अंगूठी पहनाकर उसे अपने नाम किया था। फिर लाइबा ने भी उसे रिंग पहनाई थी। सब तालियाँ बजा रहे थे। अशर का चेहरा खुशी से दमक रहा था। जब ही रेड वर्दी में मलबूस वेटर्स ने बुफे स्टैंड्स पर खाना लाकर रखना शुरू कर दिया था। हैदर की आँखें चमक उठी थी। उसने अपनी आस्तीनों को फोल्ड करना शुरू कर दिया था। रियाज की नज़र पड़ गई थी उस पर। ये क्या कर रहा है? उसका इशारा आस्तीनें फोल्ड करने पर था। तैयारी, उसने दांतों की नुमाइश करते हुए कहा। इंसान बन जा, ससुराल है अशर का, यहाँ पर हम अपनी असलियत नहीं दिखा सकते, रियाज ने अफसोस से कहा था। हैदर ने मुंह बसूरते हुए आस्तीनें दोबारा नीचे कर ली। तू किसे ढूंढ रहा है? हारिस ने तैमूर को देखते हुए कहा था, जो पूरे लॉन में गर्दन घुमा घुमा कर देख रहा था। वो सब स्टेज से उतर आए थे और अब एक टेबल के गिर्द कुर्सियों पर बैठे थे। मैं उस लड़की को ढूंढ रहा हूँ, क्या पता दिखी जाए। कौन सी लड़की? रियाज ने नासमझी से पूछा। वही यूनिवर्सिटी वाली। अच्छा अच्छा, वो चश्मिश। म, म, मेरा मतलब था कि भाभी। हाँ भाभी, हैदर ने गड़बड़ा कर कहा था। अबे तू वाकई सीरियस है? रियाज ने हैरत से कहा था। तुम्हें क्या लगता है, क्या मैं अब तक मजाक कर रहा था? तैमूर ने नाराज़गी से कहा।
ऐसे तो तू उसे ढूंढता ही रह जाएगा। मेरी बात मान तू, अहमद ने बिल्कुल ठीक मशवरा दिया था तुझे। हारिस ने मुस्कुराहट दबाते हुए कहा। उसकी बात भी तो सुन लो ज़रा। मैंने तो सिर्फ उससे मशवरा ही मांगा था। उस भाई ने तो पूरा दो घंटे का लेक्चर मुझे दे दिया कि ज़रूरत नहीं है किसी फजूल झंझट में पड़ने की। अगर लड़की पसंद है तो उसके घर जा, बात कर शादी की। अगर मान गए तो ठीक, वरना उसका पीछा छोड़ दे। और अब उसे खुद को ही देख लो, इतनी देर से उस लड़की के साथ कैसे हंस हंस कर बातें कर रहा है। तैमूर ने मुंह फुलाकर कहते आखिर में लाइटों से सजे दरख्त के पास खड़े अहमद को देखते हुए कहा था। रियाज ने भी हैरत से कहा था, गलत समझ रहे हो तुम लोग, इनका रिलेशन बिल्कुल भी ऐसा नहीं जैसा तुम सोच रहे हो। एक्चुअली काफ़ी टाइम बाद मिले हैं ना, तो बस इसीलिए, हारिस ने हंसते हुए कहा था। और थोड़ी दूर खड़ी मनाहिल से बात करती ज़रनूर की नज़र भी अहमद के साथ खड़ी उस लड़की पर पड़ी थी, जिसने काले रंग के घुटने तक आते कम घेर वाले स्लीवलेस फ्रॉक पर तंग सा पैजामा पहना हुआ था। गोरी रंगत, नीली आंखों और तीखे नकोश वाली वो लड़की बिलाशुबा बेहद हसीन थी। तो ये स्टोन मैन भी एक अदद गर्लफ्रेंड रखता है, ज़रनूर ने तहय्युर से कहा था। उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था अहमद का उस लड़की से हंस हंस कर बातें करना। वैसे मुझे भी हैरत है कि अहमद तो इतना एलर्जिक है लड़कियों से, फिर उसके साथ इतनी फ्रैंकनेस समझ में नहीं आ रही। खैर छोड़ो, आओ हम कुछ खा लेते हैं, मुझे तो बहुत भूख लग रही है। मनाहिल उसे लिए बुफे स्टैंड की जानिब बढ़ गई थी। पसंद आ गया था तुम्हें ड्रेस? स्टेज पर अब सिर्फ वो दोनों ही बैठे थे जब ये अशर ने मुस्कुराकर लाइबा से पूछा था और इससे पहले कि वो कोई जवाब देती, स्टेज पर आता हैदर बोल उठा, हाँ भाई क्या बातें हो रही हैं? वो सब आराम से खा पी कर अब आए थे। तुम लोगों को किसने बुलाया है? अशर ने दांत पीसते हुए कहा था। हम किसी की दावत का इंतज़ार नहीं करते, खुद ही पहुंच जाते हैं, रियाज ने बेनियाजी से कहा था। चलो खड़ा हो। क्यों भाई, मैं दूल्हा हूँ, अशर ने हैरत से हारिस को देखते हुए कहा। तेरे दूल्हा बनने में अभी काफ़ी टाइम है, फिलहाल तो तू उठ यहाँ से, हमने सेल्फी लेनी है। हाँ तो ले लो सेल्फी, मैंने मना थोड़ी किया है, अशर ने अपने सामने खड़े उन सबको देखते हुए कहा था जो उसे उठाने पर बजिद थे। तेरे साथ नहीं लेनी, भाभी के साथ लेनी है, तू उठ यहाँ से। अगर आप सबको कोई जल्दी नहीं तो क्या पहले मैं सेल्फी ले सकती हूँ? उन सब ने ही चौंक कर उस काले लिबास वाली लड़की को देखा था जो कुछ देर पहले अहमद के साथ खड़ी थी। Why not Maya, please come, Haris ने मुस्कुराकर कहा था। थैंक्स हारिस। लाइबा मेरा तारुफ नहीं करवाओगी अशर से? उसने हारिस से कहने के बाद लाइबा को देखा था। अशर, ये माया है, मेरी कज़िन, कल ही पेरिस से आई है, लाइबा ने मुस्कुराकर धीमी आवाज़ में अशर से कहा था।
आपसे मिलकर खुशी हुई माया, अशर ने एक रस्मी मुस्कुराहट चेहरे पर सजा कर कहा था। मुझे भी। ये कौन है हारिस? उसने तैमूर, हैदर और रियाज की तरफ इशारा करके पूछा था। ये मेरे दोस्त कम भाई ज़्यादा है। ये हैदर मेरा गुर्दा है, ये तैमूर मेरा फेफड़ा है और ये रियाज मेरा जिगर है। हारिस ने हंसते हुए सबका तारुफ करवाया था। और तुम्हारा दिल यकीनन अहमद होगा, है ना? उसने मुस्कुराकर पूछा था। नहीं, वो तो मेरी जान है, दिल तो मेरा कोई और है, उसने हंसते हुए कहा था। खैर, बहुत अच्छा लगा आप सबसे मिलकर। उसने मुस्कुराते हुए हाथ मिलाने के लिए अपना सफ़ेद नेल पॉलिश और ब्रेसलेट से सजा हाथ हैदर के सामने किया था, जिसे वो बेयकीनी से देख रहा था। क्या वाकई ये मुझसे हाथ मिला रही है? मुझसे? रियाज ने उसको टहोका दिया था, जिसने दोबारा होश में आकर उसका हाथ थामा। मुझे भी आपसे मिलकर बेहद खुशी हुई मिस माया। हैदर की बाँछें कान तक फैल गई थी। आप मुझे सिर्फ माया कह सकते हैं, उसने एक अदा से कहा था। ओके, सिर्फ माया। अब वो रियाज और तैमूर से हाथ मिला रही थी। ख्यालों में देखो मेरे जो है बस गया, वो है मिलता तुमसे हूबहू। जाने तेरी आंखें थी या बातें थी वजह, हुए तुम जो दिल की आरज़ू। तुम आस हो के भी, तुम पास हो के भी, एहसास हो के भी, अपने नहीं, ऐसे हैं हमको गिले, तुमसे न जाने क्यों। कैसे बताएं क्यों तुमको चाहे, यारा बता ना पाए। वो सॉफ्ट ड्रिंक का ग्लास हाथ में पकड़े पूरी उस गाने के बोलों में खोई हुई थी। उसे रह रहकर अहमद का उस लड़की के साथ बातें करना याद आ रहा था और उसे एहसास ही नहीं हुआ कि कब अहमद उसके बराबर वाली चेयर पर आके बैठा था। ज़रनूर, अहमद ने आहिस्ता से उसके करीब झुककर उस, उसे अपनी जानिब मुतवज्जह किया था। उसने चौंक कर अहमद को देखा, जो मुस्कुराते हुए उसे ही देख रहा था। ज़रनूर का दिल कर रहा था कि वो उसकी गाल पर पड़ते डिम्पल को छू कर देखे। कहाँ खोई हुई हो? अहमद ने उसकी चमकती ग्रीन आंखों को देखा। क- कहीं नहीं। तुम कब आए? उसने खुद को संभालते हुए कहा था। अहमद की नज़रें उसे कंफ्यूज कर देती थी। मैं तो काफ़ी देर से यहाँ पर बैठा हूँ, तुमने नोटिस ही नहीं किया। मुझे पता ही नहीं चला, उसने ग्लास टेबल पर रखते हुए कहा था, जो काफ़ी देर से वो पकड़े हुए थी। लेकिन ज़रनूर को ये भी नहीं पता था कि अहमद गलत बयानी से काम ले रहा है, क्योंकि वो सिर्फ पाँच मिनट पहले ही वहाँ आकर बैठा था। तुम नाराज़ हो क्या मुझसे? ज़रनूर को तवक्का नहीं थी कि वो इस तरह से उससे पूछ लेगा, जब ही गड़बड़ा कर बोली थी। न, नहीं तो तुम्हें ऐसा क्यों लगा? मुझे तुम्हारे बिहेवियर से ऐसा लगा। तुम्हें कोई बात बुरी लगी है क्या मेरी? अहमद ने उसके गुलाबी चेहरे को अपनी नज़रों के हिसार में लेते हुए पूछा था और अभी वो कुछ कहने ही लगी थी कि माया उनके पास चली आई। ओके अहमद, मैं चलती हूँ, उसने सिर्फ अहमद को मुखातिब करके कहा था। इतनी जल्दी जा रही हो? हाँ, बस काफ़ी टाइम हो गया है, मैं चलूँगी अब।
चलो मैं ड्रॉप कर देता हूँ, अहमद ने खड़े होते हुए कहा था। अरे नहीं, मैं चली जाऊंगी, तुम एंजॉय करो अपने फ्रेंड्स के साथ, उसने मुस्कुराकर कहा था। कोई मसला नहीं, मैं ड्रॉप कर दूंगा, चलो। एक्सक्यूज़ मी नूर, फिर बात होगी, उसने माया से कहने के बाद ज़रनूर से कहा था, जिसने चेहरे पर जबरी मुस्कुराहट सजाकर सर इस बात में हिलाया था। ज़रनूर को बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था। अहमद इतना अजीब पुरसरार सा, कभी इतना फ्रेंडली और कभी ऐसे कि जैसे जानता ही नहीं। थोड़ी देर पहले जो अहमद उसे अच्छा लग रहा था, अब वही अहमद माया के साथ जाता हुआ बहुत बुरा लग रहा था। वो पुरसोच अंदाज में उन दोनों को पोर्च तक जाता देख रही थी। मनाहिल, वो काफ़ी देर से ज़रनूर को देख रही थी, जो न जाने किस सोच में गुम थी। फिर अहमद को देखकर उसकी चमकती आंखों ने उसे हैरान किया था। फिर माया का वहाँ आना और अहमद का उसके साथ जाना और ज़रनूर का फिर से उदास हो जाना, वो सब नोटिस कर रही थी। वो ज़रनूर के पास जाने का सोच ही रही थी कि जब ही हारिस के पुकारने पर चौंक कर पलटी थी, जो दोनों हाथों को पुश्त पर बांधे निचला लब दांतों तले दबाए मुस्कुराहट दबाने की कोशिश कर रहा था। क्या हुआ? उसने सवालिया नज़रों से हारिस को देखा था। उसने अपने हाथ की बंद मुट्ठी उसके सामने की थी। ज़रा बताओ तो इसमें क्या है? वो शरारत से पूछ रहा था। देखो, मेरे साथ कोई गेम खेलने की ज़रूरत नहीं है, मनाहिल ने उसे वार्न करते हुए कहा था। कसम से कोई मजाक नहीं, देखो तो सही इसमें क्या है। वो मशकूक नज़रों से उसे देखती थोड़ा सा झुकी थी ताकि उसकी मुट्ठी को देख सके, लेकिन जैसे ही उसने सर झुकाया, हारिस ने फ़ौरन से अपनी मुट्ठी में बंद बहुत सी गुलाब की पत्तियां उसके चेहरे पर फेंकी थी। आह! वो बौखला कर पीछे हुई थी। ये क्या हरकत है हारिस? वो खफा हुई थी। ये बदला है उसका जो तुमने मुझे बंदर कहा था। हारिस ने हंसते हुए खुद को घूरती मनाहिल पर अपने दूसरे हाथ में मौजूद फूलों को भी उसके चेहरे पर फेंका था। तुम सच में बंदर हो हारिस, वो नाराजगी से कहती अपने बालों में अटकी पत्तियां निकाल रही थी। हाँ, फिर से बंदर बोला मुझे, हारिस ने मसनूई हैरत से कहा था। ये ले हारिस, हैदर ने दांत निकालते हुए एक फूलों से भरी प्लेट हारिस को पकड़ाई थी। वो प्लेट हाथ में पकड़े मुस्कुराकर अब्रू उचका उचका कर मनाहिल को देख रहा था, जैसे पूछ रहा हो, फेंकूं फेंकूं फूल? हारिस, हारिस ये नहीं करना, मनाहिल ने उसे घूरते हुए वार्न किया था। ओके ओके, नहीं फेंक रहा, देखो मैंने पीछे कर ली प्लेट। हारिस ने मुस्कुराते हुए प्लेट अपने पीछे की थी। अच्छा मनाहिल, बात तो सुनो। वो जाने लगी थी जब हारिस ने उसे रोका था। वो उसको देख रही थी जिसने जल्दी से प्लेट अपने सामने लाकर मनाहिल के चेहरे पर फेंकी थी। भाग हैदर, और हंसते हुए हैदर के साथ वहां से भाग खड़ा हुआ था। उफ बदतमीज, वो पहले तिलमिलाई थी, फिर खुद भी हंस पड़ी थी।
यार ये मंगनी का फ़ंक्शन कितना बोरिंग होता है। एक तो ये डीजे भी गाने ऐसे लगा रहा है जैसे खुद तो यहाँ पर आ गया है और इसकी हीरोइन पिछली सदी में रह गई है। अब कुछ बोल भी नहीं सकते कि अपना इलाका नहीं है। रियाज ने मुँह बनाकर कहा था, जा हैदर, तू ही कोई डांस वांस दिखा दे। कसम से, अब तो मुझे भी बोरियत के दौरे पड़ने लगे हैं। हारिस ने मुँह पर हाथ रखकर जमाई रोकते हुए कहा था, ओ भाई, आराम दे ले अपनी गर्दन को। जिस हिसाब से तो इसे घुमाए जा रहा है ना, दो मिनट बाद ही नीचे गिरी होगी। रियाज ने तैमूर को देखते हुए कहा था, जिसको अभी भी लग रहा था कि अनुषे कहीं ना कहीं से निकलकर उसके सामने आ खड़ी होगी। अरे नहीं रियाज, फिर तो ये आइडियल कपल बन जाएँगे ना। एक की तो चार चार आँखें और एक का सर ही नहीं। हैदर ने कह कहा लगाते हुए कहा था, तुम लोगों को क्या मसला है उसके चश्मे से? क्या इंसान चश्मे नहीं लगाते? तैमूर ने हैदर को घूरते हुए पूछा था। नहीं नहीं लगाते हैं, बिल्कुल लगाते हैं, बल्कि इंसान ही तो चश्मा लगाते हैं, वरना चुड़ैलें तो सिर्फ़ सेल्फियाँ लेती हैं। रियाज ने हँसते हुए स्टेज की तरफ़ देखकर कहा था, जहाँ मनाहिल और जरनूर लाइबा के साथ सेल्फी ले रही थी। देख हारिस, मनाहिल को चुड़ैल बोल रहा है। हैदर ने फ़ौरन उसकी जानिब तवज्जो दिलाई थी। यार, इसमें मेरा क्या कसूर है? इनको देखने के बाद मेरे जहन में इनके नाम से भी पहले लफ्ज़ चुड़ैल ही आता है। रियाज ने मासूमियत से कहा था, बेटा, अगर इनको पता चल गया ना कि तुम सब इनको पीठ पीछे क्या बोलते हो, आखिरी दिन होगा तुम्हारा इस दुनिया में। हारिस ने हँसते हुए कहा था, पता है, जब ही तो पीठ पीछे बोलते हैं। और साफ़ बात है भाई, इनके मुँह पर इनको चुड़ैल बोलने की हिम्मत मुझमें तो नहीं है। तैमूर ने हँसते हुए कहा था, मनाहिल और लाइबा का तो ठीक है, आसान मौत मारेंगी, लेकिन ये नूर बानो दस दफ़ा बिल्डिंग से फेंकेगी, दस दफ़ा मारेगी और फिर भी दिल ना भरा तो समंदर में धक्का दे देगी या पंखे से लटका देगी। मैं तो दुआ करता हूँ कि किसी सड़क के नीचे आकर मर जाऊँ, बस नूर बानो के हाथ मौत ना आए मेरी। हैदर हँसते हुए कहे जा रहा था। उसकी हँसी को ब्रेक तैमूर की आवाज़ ने लगाई थी। अरे जरनूर, तुम खड़ी क्यों हो? आओ ना, आओ बैठो। तैमूर अपने सामने बैठे हैदर के सर के ऊपर देखते हुए बोला था, जैसे जरनूर हैदर के पीछे ही खड़ी हो। हैदर को सांप सूंघ गया था, वो स्टैचू बन गया था। जरनूर बैठो ना यहाँ पर, आओ आओ जरनूर बैठो। रियाज और हारिस भी बोले जा रहे थे। बेटा हैदर तो तो गया काम से। जलतू जलालतू का विर्द करते उसने डरते डरते पीछे मुड़कर देखा था, लेकिन ये क्या, जरनूर तो कहीं पर भी नहीं थी। उसने स्टेज पर देखा तो वो मनाहिल के साथ वहीं पर थी। बच गया मैं, उसने इत्मीनान भरी सांस खारिज की थी और दूसरे ही लम्हे वो तेज़ी से उनकी जाने पलटा था। कमीनों, अभी हार्ट फेल हो जाता मेरा, वो गुस्से से उनको घूरते हुए बोला था, जो उस पर हंसे जा रहे थे।
वो गाड़ी पोर्च में खड़ी करके बाहर निकला था। चादर उतार कर उसने गाड़ी में रख दी थी। आस्तीनों को फोल्ड करता वो उन लोगों की टेबल की जानिब आया था। तकरीबन सारे मेहमान ही रुखसत हो गए थे। जो एक दो बाकी थे, वो लाइबा और अशर की फैमिली के साथ बैठे थे। वो दोनों भी अब स्टेज से उतर कर उन लोगों के साथ ही बैठे चाय और कॉफ़ी से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे। तुम लोगों का क्या सारी रात यही गुजारने का इरादा है? अहमद ने चेयर घसीट कर बैठते हुए कहा। अशर का दिल ही नहीं कर रहा है यहाँ से जाने का। तैमूर ने चाय का सिप लेते हुए कहा। ऐसी बात भी नहीं अब। अशर ने झीपते हुए उसके कंधे पर पंच मारा था। हाय जालिम, तोड़ दिया मेरा कंधा। तैमूर ने अपना कंधा सहलाया था। देखो भाइयों, ये लड़कियाँ अपनी असली हालत में वापस आ रही हैं, जैसे सिंड्रेला बारह बजते ही फिर से मासी बन जाती है। हैदर ने हँसते हुए जरनूर और मनाहिल पर चोट की थी। जरनूर ने अपने खुले हुए बालों का ऊँचा सा जोड़ा बना लिया था, लेकिन लेयर में कटे बालों की लटें जूड़े से निकलकर उसके चेहरे पर आ रही थी और मनाहिल अपनी चूड़ियाँ उतार उतार कर टेबल पर रखती जा रही थी, जिनको रियाज एक लाइन में लगाकर नई नई शक्लें बना रहा था, जिसको वो बार बार तंबीह करती जा रही थी। रियाज, एक चूड़ी भी नहीं टूटनी चाहिए इनमें से, मैं कह रही हूँ तुम्हें पहले ही। जब वेटर ने कॉफ़ी का कप लाकर अहमद के सामने रखा। जहाँ तक मेरा ख्याल है तो अब हारिस का नंबर है। हाँ तो भाई, कब बुला रहा है अपनी मंगनी में? अशर ने शरारत से पूछा था। मैं कच्चे काम नहीं करता, इंशाल्लाह बहुत जल्द तुम लोग अपने भाई की बारात लेकर जाओगे, हारिस ने हँसते हुए कहा था। ओए होए बल्ले भाई बल्ले, मतलब तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, हैदर ने उसको देखते हुए कहा था। जो भी हो हारिस, तेरी शादी कल हो या परसों, लेकिन ये तो कंफर्म है कि अपनी बारात से पहले तू मेरी बारात लेकर जाएगा, अहमद ने कॉफ़ी पीते हुए कहा था। ओए, ये अचानक से इनकलाब कैसे आ गया? इतने दिनों से मैं तेरे पीछे पड़ा था, जब तो तू ना माना, और अब? हारिस ने हैरत से पूछा था। बस बैठे बैठे इरादा बन गया, उसने मुस्कुराते हुए कहा था। यार तुम लोगों की बात शादी तक पहुंच गई और मेरी वाली मान ही नहीं रही, तैमूर ने मुंह फुलाकर कहा था। ओए तो फिक्र मत कर, कल से उस पर भी काम शुरू कर देंगे, अशर ने उसको तसल्ली दी। अहमद बेटा ज़रा यहाँ पर आइए, लाइबा के वालिद ने अहमद को आवाज़ दी थी, जो उन लोगों से थोड़ी दूर दूसरी टेबल पर बैठे थे। जी अंकल मैं आता हूँ। अहमद अपना कॉफ़ी का कप उठाकर उनके पास चला गया था, जहाँ वो बाकी सबके पास बैठे थे। ऐसे इरादे कोई बैठे बिठाए नहीं बनते। मुझे तो लगता है उस काले कपड़ों वाली माया छाया नहीं, कोई काला जादू इस पर किया है, जभी तो इसकी टोन ही बदल गई। रियाज ने संजीदगी से कहते हुए सारी चूड़ियां समेट कर मनाहिल को दी थी। हारिस तो कहकहा लगाकर हंस पड़ा था।
जबकि हैदर ने रियाज के शाने पर थपकी दी थी। लड़के, बात में तेरी दम है। मनाहिल मुझे भी दो ना अपनी चूड़ियाँ, मैं भी खेलूंगा, फिर मेरा दिमाग भी काम करेगा। हैदर ने मसनूई संजीदगी से कहा था, जिससे सभी हंस पड़े थे, जब भी डीजे ने गाना लगाया था। जो तेरी खातिर तड़पे पहले से ही, क्या उसे तड़पाना, ओ जालिमा ओ जालिमा। इसको कौन से दौरे पड़ रहे हैं अब? सारे फंक्शन में तो नाकाम आशिकों वाले गाने सुना सुनाकर कान पका दिए, और अब इसको जालिमा याद आ रही है। हैदर ने मुंह बिगाड़ कर कहा था। ओए डीजे वाले भाई, बंद कर दे यार गाने, अब तो जाने का टाइम हो गया। हैदर ने हाथ उठाकर उसे अपनी जानिब मुतवज्जह करके मना किया था। वैसे हारिस, क्या सच में अहमद और माया के बीच कुछ है? रियाज ने हारिस से पूछा था, लेकिन जवाब उसकी बजाय अहमद की तरफ से आया था। उसने रियाज की बात सुन ली थी। मेरे और माया के बीच में क्या है? उसने कॉफ़ी का घूंट भरते रियाज के कंधे पर हाथ रखा। कुछ नहीं, मैं तो ऐसे ही कह रहा था, उसने गड़बड़ा कर कहा। अहमद, इनको शक हो रहा है तुझ पर और माया पर, हारिस ने हंसते हुए कहा था। वो सर को नफ़ी में हिलाते हंस दिया था। ऐसा कुछ नहीं है यार। जब ही तैमूर खड़ा हो गया। उठ जाओ यार, तुम लोग ऐसे ही बातें करते रहे तो रात ऐसे ही गुजर जाएगी, तैमूर ने अपने रिस्ट वॉच देखते हुए कहा था। अहमद ने कॉफ़ी का खाली कप टेबल पर रखा और जेब से अपना मोबाइल निकाल लिया। वो सब तो ऐसे बैठे थे जैसे जाने का इरादा ही ना हो। हैदर की ब्लू बास्केट गोल मोल हुई टेबल पर पड़ी थी। तैमूर और हारिस ने अपनी ब्लैक चादर गर्दन के गिर्द लपेटी थी और रियाज ने अपनी चादर सलीके से समेट कर चेयर पर रखी हुई थी। तैमूर को देखकर वो लोग भी खड़े हो गए थे। मुझे तो लगता है अशर को उठाकर ही ले जाना पड़ेगा, हैदर ने अशर को देखते हुए कहा था। मैं उठ ही रहा था। अशर हैदर को घूरते अपना फ़ोन उठाकर खड़ा हो गया था। चलो बच्चियों, घर जाने का वक्त हो गया, हैदर ने ताली बजाकर उनको अपनी जानिब मुतवज्जह किया था। ज़रनूर और मनाहिल तो आराम से पैर ऊपर करके बैठी थी। बेचारी लाइबा का ख्याल करो तुम लोग थोड़ा। खुद तो तुम दोनों आराम से सारी चीज़ें उतार कर बैठी हो, और उसको देखो जो दो चार किलो मेकअप, दस किलो ज्वेलरी और बीस किलो के ड्रेस में कितनी मुश्किल से तुम दोनों को बर्दाश्त कर रही है, हैदर ने अफसोस से कहा था। वो दोनों उसको घूरती अपना फ्रॉक संभाल कर खड़ी हो गई थी। अशर के घर वाले तो कब के जा चुके थे, सिर्फ अशर ही उन लोगों की वजह से रुका हुआ था। अहमद की रेड स्पोर्ट्स कार ड्राइवर छोड़कर गया था, जो उसने अशर के घर पर खड़ी की हुई थी। रियाज, तुम मुझे भी सिखा दो ना हैवी बाइक चलाना, ज़रनूर ने हसरत से रियाज को कहा, जो बाइक पर बैठते हुए हेलमेट पहन रहा था। अहमद की मैसेज टाइप करती उंगलियां थमी थी। उसने एक अबरू उठाकर उस गुलाबी फ्रॉक पहने बारबी डॉल को देखा था।
अरे मेरी गुड़िया बाइक को छोड़ो, तुम्हें तो मैं जहाज़ उड़ाना सिखाऊंगा, जहाज़। रियाज ने मुस्कुराहट दबाते उसको तसल्ली दी। मजाक नहीं करो रियाज, उसने मुंह बनाया था। ओके, नहीं करता मजाक, उसने हंसते हुए कहा। चलो नूर, मैं ड्रॉप कर दूंगा, अहमद ने अपना फ़ोन जेब में रखते हुए कहा था। क्यों, तुमने क्या खिदमत खल्क का बेड़ा उठाया है? उसने बज़ाहिर नॉर्मल अंदाज में ही पूछा था, लेकिन उसके लहजे की तपिश और तंज को वो समझ गया था, जो यकीनन माया को ड्रॉप करने की वजह से थी। अहमद मुस्कुराया था। तुम्हारी गाड़ी का टायर पंक्चर है तो मैंने सोचा कि तुम मेरे साथ चल लेना, लेकिन अगर तुम पैदल जाना चाहती हो तो तुम्हारी मर्जी, उसने कहते हुए कंधे उचकाए थे। जरनूर ने चौंक कर अपनी गाड़ी को देखा था, जिसका वाकई में अगला व्हील पंक्चर था। अच्छा हुआ, अब तो मैं इसकी बाइक पर ही जाऊंगी, वो दूसरे ही लम्हे जोश से बोली थी। न, नहीं, हैदर चीखता हुआ बाइक से लिपट गया। क्या हो गया है जरनूर, लड़कियां हैवी बाइक पर थोड़ी बैठती हैं, तैमूर ने उसको समझाते हुए कहा था। क्यों नहीं बैठ सकती लड़कियां हैवी बाइक पर? देखना, मैं ये बाइक तुम्हें चला कर दिखाऊंगी, बल्कि तुम्हें रेस में भी हरा कर दिखाऊंगी, उसने चैलेंजिंग अंदाज में कहा था। नूर बानो अच्छा मजाक है, हैदर ने हंसते हुए कहा था। मजाक नहीं कर रही मैं, उसने हैदर को घूरा था। मेरी दुआ है जरनूर कि जिस बंदे की तुम्हारे साथ किस्मत फूटेगी, आई मीन शादी होगी, वो हैवी बाइक रेस का चैंपियन हो, फिर तुम सुबह शाम उसके साथ रेस लगाती रहना। रियाज ने हंसते हुए एक हेलमेट तैमूर को पकड़ाया था। हाँ हाँ हाँ, वेरी फनी, उसने मुंह बिगाड़ा था और हारिस हंसते हुए अहमद को देख रहा था, जो एक हाथ सीने पर बांधे और दूसरे हाथ की मुट्ठी बनाकर होठों पर जमाए सर नीचे किए मुस्कुराहट दबाने की कोशिश कर रहा था। रियाज ने बाइक स्टार्ट कर ली थी और उसके पीछे बैठते तैमूर ने हारिस को देखते हुए कहा था, जो मनाहिल के साथ सेल्फी ले रहा था। ओए हारिस, इस अशर को अपने साथ लेकर जाना, कहीं ये तुम्हें बातों में लगाकर यहीं रुक ना जाए। चल चल रियाज, जल्दी चल, भगा भगा। उसने रियाज का कंधा झंझोड़ दिया था। इससे पहले कि अशर उन तक पहुंचता, वो दोनों कहकहे लगाते वहां से निकल गए थे। अगर तेरा ऐसा कोई इरादा है भी ना बेटा तो भूल जा, मेरी नज़र है तुझ पर, हारिस ने शरारत से कहा था। यार तुम लोगों की बारी तो आने दो, देखना गिन गिन के बदले लूंगा मैं। वो उनको धमकाते एक नज़र लाइबा को देखकर हारिस की गाड़ी में बैठ गया था। नूर, मेरे साथ चल रही हो या पैदल ही जाना पसंद करोगी? अहमद ने गाड़ी के हैंडल पर हाथ रखते जरनूर से कहा था, जो लाइबा और मनाहिल से मिल रही थी। मुझे कोई शौक नहीं पैदल जाने का, वो कहते हुए अहमद की कार की तरफ आई थी।
और मेरा कोई इरादा नहीं छत पर बैठकर भी जाने का। बराए मेहरबानी लॉक खोल दो इसका। उसने अहमद को देखते हुए कहा था, जिसने लॉक खोल दिया था। वो दरवाज़ा खोलकर पिछली सीट पर बैठ गई थी। आगे हैदर और अहमद बैठे थे। उसकी गाड़ी और हारिस की गाड़ी आगे पीछे ही निकली थी। अहमद यार, इसकी छत तो खोल, क्या फ़ायदा फिर स्पोर्ट्स कार का? अहमद ने गाड़ी मेन रोड पर डाल दी थी। अभी टाइम इतना भी नहीं हुआ था, लेकिन फिर भी सड़क पर ट्रैफिक ना होने के बराबर था। उसने स्पीड तेज़ कर दी थी। अगर मैंने इसको खोल दिया ना तो फिर तुझसे इंसानों की तरह नहीं बैठा जाएगा, इसलिए तू इसे बंद ही रहने दे। अहमद ने सामने देखते हुए कहा था। हैदर, पीछे करो पीछे। जरनूर इतनी ज़ोर से चीखी थी, उसको देखकर म्यूज़िक प्लेयर पर रेडियो के चैनल सर्च करता हैदर भी चीख पड़ा था। उन दोनों की चीखों से गाड़ी बेकाबू हो गई थी। अहमद ने बमुश्किल गाड़ी को कंट्रोल करते हुए साइड पर पार्क किया था। क्या हो गया है नूर, क्यों इतनी ज़ोर से चीखी तुम? वो दोनों पीछे मुड़े उसको देख रहे थे, जिसका गाड़ी को झटका लगने की वजह से जूड़ा खुल गया था और सारे बाल शाने पर बिखर गए थे और चेहरा खुशी से तमतमा रहा था। वन ज़ीरो थ्री लगाओ जल्दी, वो खुशी से बोली थी। है? हैदर ने नासमझी से उसको देखा था। अरे रेडियो पर वन ज़ीरो थ्री चैनल लगाओ जल्दी, वो जोर देकर बोली थी। हैदर ने रेडियो पर उसका मतलूबा चैनल लगा दिया था और चैनल लगते ही आरजे मलिक रियाज की खूबसूरत सी आवाज़ पूरी गाड़ी में गूंज रही थी। संडे की इस खूबसूरत सी शाम में मेरा और आपका साथ रहेगा। इन दिस प्रोग्राम सोना मना है और आज हम कोई टॉपिक नहीं रखने वाले। आज हम सिर्फ बातें करेंगे, कुछ आपकी सुनेंगे, कुछ अपनी सुनाएंगे, लेकिन उससे पहले एक गाना हो जाए, क्या ख्याल है? एक सॉन्ग मैं लगाता हूँ जो मुझे बेहद पसंद है और यकीनन आपको भी पसंद आएगा। तो चलिए इस खूबसूरत से ट्रैक के बाद मैं आप सबसे मिलूंगा। कहीं जाइएगा नहीं, साथ रहिएगा। अब आतिफ असलम का कोई गाना बज रहा था। वो दोनों हाथों को बाहम फंसाए उन पर अपनी थोड़ी जमाई चमकती आंखों और मसहूर कुन अंदाज में आरजे को सुन रही थी। सीरियसली नूर, तुम इसलिए इतनी ज़ोर से चीखी थी? अहमद ने हैरत और तासुब से उसको देखा था, जिसने इस बात में सर हिलाया था। हद है नूरबानो, अगर अभी मेरा हार्ट फेल हो जाता तो? हैदर ने उसको घूरते हुए कहा था। तो जान छूट जाती मेरी तुमसे और सुकून आ जाता मेरी ज़िंदगी में, जरनूर ने मज़े से कहा था। जब भी उनकी गाड़ी के पास से दो बंदर हैवी बाइक पर सवार चीखते चिंगाड़ते सीटियां बजाते गुजरे थे। काश मैं भी बाइक चला सकती, नूर ने हसरत से दूर जाते तैमूर और रियाज को देखकर कहा था। नूर बानो, तुम शायद भूल गई हो, मैं याद दिला दूं कि तुम एक लड़की हो, हैदर ने मसनूई संजीदगी से कहा था। तो लड़कियों पर बाइक चलाने पर पाबंदी है क्या? उसने तुनक कर पूछा था। ऐसा ही समझ लो, अहमद ने मुस्कुराहट दबाते संजीदगी से कहा था। वो उन दोनों को घूरती खिड़की से बाहर देखने लगी थी।
So listeners, this was the end of the Yaar Yaaron Se Ho Na Juda episode number 4। जल्द मिलते हैं एपिसोड नंबर 5 के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।